हेलो एब्रीवन रादे रादे कैसे है सब अच्छे हैं और हम आशा करते हैं सब अच्छे होंगे श्वस्थ होंगे तो आज का जो मेरा बिलॉग है तो वो है बीश मार्च है आज और काना जी का लग रहा है भोग और दिन है संडे और टाइम हुआ है सुभे का साड़े ग्यारे बारे वज़े के बीच का ये टाइम है क्योंकि जब हमारा खाना बनता है तो पहले सुभे में एक बार पूजा की थी तो गोपाल जी को पहले भोग लगा देते हैं मिस्टरी या दूद का तो फैर मैं लगाती हूं रोटी सबजी का तो मैं रोटी पहले दो रोटी गाय की सेक के दी और फिर उसके बाद दो अपन मैं लेके आई थी तो ये मैंने महदी लगाई थी आज तो बाल धोए थे दो फैर में तो अब तीन बच चुका है ये मेरी जो मनी प्लान्ड है इसके जो पत्ते थे काफी गंदे हो रहे थे देखने में अच्छा सा नहीं लग राता तो मैंने गिला कपड़ा लिया और सारे पत्तों को अच्छे से साफ किया एक एक पत्ता करके हाथ में पकड़के बिल्कुल आराम से नहीं तो सारे पत्ते टूट जाएंगे बहुत जाता सौफ तो होते ही है और ये अच्छा है मैं ही रखती हूं मैं इसको धूम में नहीं रखती हूं धूम में पत्ते पीले पीले हो जाते हैं इस प्लाइंट के जो ये मुझे गिप्ट दिया था मेरी फ्रेंड ने तो सारे पत्तों को एक एक करके अच्छे से पूरा मेने साफ कर दिया है तो अब देखने में भी अच्छा लग रहा है वो बच्चों के आ गए हैं तो टूसन पर चले गए हैं नीचे बच्चे तो बस अम में बालो में गंगी वंगी करके फिर चाय बनाएंगे रसोई में ये तीन बजा है तो दो फैर के और थोड़ा सा एक दिन मेरी बेटी बोली चलो थोड़ा सा डांस करते हैं तो मैंने अलगे इसको म्योट इसलिए कर दिया है क्योंके काफी राइट लिखा जाता है जब गाने पे कुछ भी गाने और अग cancer करते हैं plastic Rich काफी राइट लिखा जाता है इसलिए म्योट कर दिया है पस मेरी बेटी वना रही थी बीडियो और मेरी बेटी में ममी नाचो नाचो तो बस थोड़ा सा कभी कभी घर में रह रहे के बोर हो जाते हैं तो चलो मन हो आके डाइंस कर लेते हैं